तो पहला वर्ड देखते हैं। पहला वर्ड आप लोगों के आगे है gothic, G O T H I C, gothic. अभी रिसेंटली पेपर में आया है ये, आज तक मैंने कभी इसको किसी प्रीवियस ईयर में देखा ही नहीं, चाहे किरण उठा लो चाहे कोई भी बुक उठा लो, जब मैंने नहीं देखा तो आप समझ सकते हो कितना मुश्किल होगा कहीं ना कहीं पर ढूंढना, ठीक है। तो गॉथिक फर्स्ट टाइम पेपर में आया। गॉथिक का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ जो ओल्ड हो, जो पुरानी हो, एंशिएंट टाइम की हो, पुरानी हो, और जैसे वो कहते हैं ना कि अभी भी उसकी खोज चल रही है, वो चीज़ छुपी हुई है, गुप्त है, मतलब मिस्टीरियस है, तो आप इसको बोल सकते हो G O T H I C. Gothic का मतलब होता है mysterious and old, mysterious and old, ठीक है। फियर्स का मतलब क्या है? फियर्स का मतलब है थोड़ा एक तरीके से गुस्सा, मतलब जैसे आपने किसी को डराया, डर के वो क्या होता है, पहले आप किसी बंदे को डराते हो, डराते हो, वो बंदा डरता है, उसके बाद क्या होता है, फटेगा वो भी एक ना एक दिन, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखो, फियर्स, फियर्स मतलब furious, furious, F U, F U, जैसे होता है ना fast and furious, F U R I O U S, furious. ये वर्ड एग्जाम में कई बार आया, कौन सा? रेमिनिसेंस। रेमिनिसेंस का मतलब क्या है? आर ई एम आई, पहले तो स्पेलिंग देख लो सब एक बार, स्पेलिंग देखो, स्पेलिंग समझ में आ रही है सबको, क्या स्पेलिंग है? R E M I N I, फिर S E S C E N C. Reminiscence का मतलब क्या होता है, ठीक है। रेमिनिसेंस का मतलब होता है कि जब आपको ना, जैसे कि क्या होता है, आप सोल्जर हो, ठीक है, <clears throat> आप जाते हो, छः छः महीने तक आप नहीं आते, ठीक है, आप डिफेंस में हो, आप काम कर रहे हो, नहीं आते, तो क्या होता है, रेमिनिसेंस हो रहा होता है, मतलब कई बार आपको नॉस्टैल्जिया हो जाता है, आपको पुरानी चीज़ें याद आ जाती हैं, होता है नॉस्टैल्जिक हो जाते हो, पुरानी चीज़ें, पुरानी मेमोरीज याद आ जाती है, पारिवारिक मेमोरीज याद आ जाती है। या फिर चलो अब आप लोग क्या हो, कॉलेज में आ गए, या आपने S S C S C clear करी, आप लग गए पोस्ट में, अब आपको अपने कॉलेज डेज या स्कूल डेज याद आ रहे हैं, अरे वहाँ पर तो हम बिल्कुल बेवकूफ़ वाली हरकतें करते थे, ठीक है। तो क्या है नॉस्टैल्जिक, नॉस्टैल्जिया। रेमिनिसेंस मतलब होता है related to past, related to past मतलब nostalgia, N O S T A L G I A, nostalgia कह लो, नॉस्टैल्जिक कह लो, बस पार्ट ऑफ स्पीच अलग होगी, मतलब सेम ही है लगभग। आपको पेपर में कोई पार्ट ऑफ स्पीच नहीं बतानी, आपको सिर्फ वर्ड का मीनिंग बताना है। N O S T A L G I A, nostalgia, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। अगर कहीं पे वर्ड आ जाए, जैसे कि कोई चीज़ है, समझ लो आपने कोई सीनरी देखी, कश्मीर गए, आपने कोई सीनरी देखी, ठीक है, ये वर्ड यहीं तक तक खत्म हो गया, ठीक है। आपने कोई सीनरी देखी, आपने बोला अरे वाह क्या सीनरी थी, तो आप उस सीनरी को देख के क्या हो गए, आप उस सीनरी को देख के अट्रैक्ट हो गए, अट्रैक्टिव थी, अट्रैक्टिव, अट्रैक्ट हो गया, अट्रैक्टिव थी। तो अट्रैक्टिव को आप और क्या बोल सकते हो, कोई चीज़ क्या है, एल्यूरिंग है, alluring, A double L U R I N G, allure मतलब होता है अट्रैक्टिव। आप और क्या बोल सकते हो यार, वो चीज़ ना मुझे भा गई, ठीक है, लुभा गई, मतलब वो क्या हो गया, वो एकदम कैसी थी, चार्मिंग थी, charming, C H A R M I N G, charming थी, ठीक है। और क्या बोल सकते हो आप, वर्ड यूज, वर्ड पेपर में कई बार आता है charismatic, C H charismatic word आता है। क्या वर्ड है आपका, C H A R I S M A T I C. Charismatic का मतलब क्या होता है, करिज्मेटिक, करिज्मेटिक का मतलब होता है एकदम, एकदम enchanting, E N C H A N T I N G, enchanting मतलब इंचेंट करना, मतलब क्या हो जाना, एकदम एल्यूर हो जाना, एकदम अट्रैक्ट हो जाना, ठीक है। उसको देख के वो आपको एकदम भाग गया, आपने बोला अरे वाह दोबारा आएँगे यहाँ पे तो हम, ठीक है। तो वर्ड क्या हुआ आपका, एक दो तीन चार पाँच, ये वर्ड्स कई बार पेपर में रिपीट होते हैं, ठीक है। जैसे कहीं पे लिखा होता था the scenery of Kashmir has enchanted us, तो वहाँ पे इंचेंटेड का मतलब होता है कि अट्रैक्ट कर गई, भाग गई, लुभा गई, ठीक है। आ जाओ अब देखते हैं, एक बार हम देख लेते हैं किसको, डेसोलेट को। डेसोलेट का मतलब क्या होता है, डेसोलेट का मतलब होता है एकदम, क्या मतलब है डेसोलेट का, है डेसोलेट का मतलब है एकदम एलोन, ठीक है, जिसको किसी ने डेसोलेटेड कर दिया, एकदम त्याग दिया है, ठीक है, एकदम वो क्या हो गया, एकदम एलोन है।
ब्लीक अलोन।
एलोन है तो एलोन को और क्या बोल सकते हो, जो एकदम अकेला है अपने आप में, ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है, आइसोलेटेड
सर एक तो ब्लीक आइसोलेटेड और ब्लीक है सर एक बी एल E
सही है, सही है, वो भी सही है आपका, ठीक है। डेसोलेट का मतलब क्या, जो एकदम एलोन हो, जिसको एकदम क्या कर दिया हो, त्याग दिया हो, जो अलग से हो बिल्कुल, ठीक है। कई बार डेसोलेट का मतलब ड्राई भी दे रखा होता तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अब एक बार देखो ऊपर से वर्ड देखो एक बार, पहला वर्ड क्या था हमारा, gothic, G O T H I C, gothic का क्या मतलब था, मिस्टीरियस एंड ओल्ड, ठीक है। फिर आपका वर्ड क्या आया, फियर्स, फियर्स का मतलब क्या हो गया, फ्यूरियस हो गया। फिर आपका वर्ड क्या हो गया बताओ, रेमिनिसेंस।
रेमिनिसेंस
रेमिनिसेंस की स्पेलिंग देख लो जल्दी से एक बार, सबका ध्यान ब्लैक बोर्ड पे, स्पेलिंग देखो एक बार, R E M I N I S E S C E N C. क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि स्पेलिंग में दे देते हैं कई बार, ये कई बार स्पेलिंग में दे देते हैं ये, ठीक है ना। ऑब्लिवियन का मतलब है जब आप क्या हो, जब आप अनअवेयर हो, अनअवेयर, अनअवेयरनेस। जैसे कई बार जब ये सेशन चालू हुआ, हमने पढ़ाना चालू किया, तो कई बच्चे तो उनको ये वो अवेयर ही नहीं थे, वो क्या थे, उनको पता ही नहीं था कि कौन सा फॉर्म निकलता है, क्या निकलता है, वो निकलता है। आप में से किसी ने डी ट्रिपल एस बी के फॉर्म भरे हैं जो भी आए थे? कौन कौन सी पोस्ट भरी है? एक ही फॉर्म भरा है, कौन सा?
एक ही एक ही बहुत थी बस उसमें।
ए एस ओ?
हाँ।
अरे वही तो कम था। ए एस पी क्यों नहीं भरा?
वो उसके लिए।
कई बार आता है। लिख लो जल्दी से ये सारे वर्ड्स, ठीक है। एक बार इधर भी देख लो, attractive, alluring, charming, charismatic, enchanting, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। लिख लो अच्छे से। कितने वर्ड हो गए यहाँ पे हमारे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। एक ही सेशन में चौदह चौदह वर्ड, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, सब लोग ध्यान रखना।
चार्मिंग को अपील कह सकते हैं सर?
हम्म, अपीलिंग, अपील नहीं, अपीलिंग, हाँ कह सकते हो, A double P E A L I N G, हाँ ये कह सकते हो, हाँ।
अपील।